आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि GATE का स्कोर कैसे कैलकुलेट किया जाता है। आ, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास एक सैम्पल GATE Score कार्ड है। ये gate 2022 का स्कोर कार्ड है। आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ graduate aptitude test in engineering GATE. For privacy reason हमने नेम ऑफ द कैंडिडेट आप देख सकते हैं, guardian's name, registration number and date of birth. इधर राइट साइड में फ़ोटो एंड सिग्नेचर को मैंने हाइड किया हुआ है। इससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा GATE Score कार्ड पे, ये कोई भी हो सकते हैं। अभी आप देख पा रहे हैं कि सिविल इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन पेपर ये अलग अलग पेपर्स में होता है। करीब पच्चीस तीस हमने पच्चीस तीस पेपर्स हैं जिसके जिसमें आप GATE लिख सकते हैं। ये आपको अगर देखना है कि किन किन सब्जेक्ट में हम लिख सकते हैं तो मेरा आप एक और वीडियो जो जिसका लिंक मैं यहाँ पे शेयर करूँगा, आप उसको देख सकते हैं कि किन किन पेपर्स में आप GATE exam लिख सकते हैं। अब आइए आगे देखते हैं कि यहाँ पे देखिए आप लिखा हुआ है examination paper civil engineering code CE। फिर लेफ़्ट साइड की मैं बात कर रहा हूँ तो लिखा हुआ GATE Score, यहाँ पे GATE Score देख पा रहे हैं six one zero. All India rank in this paper one thousand four hundred forty इनका इतना आया है। Number of candidate appeared in this year one lakh forty three. Total जो सिविल इंजीनियरिंग में one lakh forty three students appear हुए थे। इधर राइट साइड में आप देखेंगे marks out of hundred fifty two point five eight. Total जैसा हमने बताया अपने videos में कि टोटल मार्क्स जो है हंड्रेड का होता है, इसमें इनका फिफ्टी टू पॉइंट फाइव एट है। अच्छा, यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स जनरल के लिए thirty point four and O B C के लिए twenty seven point three and S C S T के लिए ट्वेंटी पॉइंट टू है। तो अभी हमने पिछले ही वीडियो में आपको बताया कि नॉर्मली जो है पच्चीस से तीस के बीच में क्वालिफाइंग मार्क्स होता है, जिसका अगर पच्चीस से तीस के बीच में भी होगा तो उसको स्कोर कार्ड मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। आइए आगे मैं बताऊं कि स्कोर कार्ड जो GATE Score एक्चुअल में कैसे कैलकुलेट होता है। तो ये GATE Score जो 2022 में कैलकुलेट हुआ है, या इसको आप देख पाएंगे एक फार्मूला है GATE score is equal to, ये जो फार्मूला आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे है, इसी के थ्रू GATE का स्कोर क्वालिफाई कैलकुलेट किया जाता है। आ, कुछ टर्म्स हैं, इसको समझना है, समझ करके इसमें आप वैल्यू पुट करेंगे तो आपको ये GATE का स्कोर निकल आएगा। बाकी चीज़ें तो जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जो आप पढ़ सकते हैं, इसके स्कोर कार्ड पे लिखा हुआ क्या क्या है हमारा, कौन से इंस्टीट्यूट ने इसको कंडक्ट किया है। एक चीज़ मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ इसमें आप देखेंगे कि आ, हमने जैसा बताया था कि वैलिडिटी इसकी, देखिए आप साफ लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में यहाँ पे ब्लू में, valid up to thirty first March two thousand twenty five. तो GATE कंडक्ट हुआ है, क्वालिफाई किया इन्होंने 2022 में और थर्टी टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक वैलिड है। इसका मतलब GATE Score जो है वो तीन साल के लिए वैलिड होता है।